Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करूंगी एक dessert recipe. अभी आम का सीज़न है तो आम से ही कुछ बनाऊंगी। मैं बनाऊंगी साबूदाना mango dessert. ये बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत इजीली बन जाता है। तो चलिए इस इजी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। अगर पसंद आए वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए देख लेते हैं इसको मैंने कैसे बनाया है। इसे बनाने के लिए इधर मैंने साबूदाना ले लिया है आधा कप। या आप बारीक वाले भी ले सकते हो और ऐसे मोटे वाले भी ले सकते हो जो आपके पास अवेलेबल हो। तो इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद इसको साफ़ पानी से भिगो कर रखेंगे एक से दो घंटे के लिए। तो देखिए, इधर मैंने साफ़ पानी ले लिया है। अभी इसको ढक कर छोड़ देंगे दो घंटे के लिए। दो घंटे बाद देखिए ये थोड़ा सा फूल गया है इस तरीके से तो इसको मैंने छान लिया है। अब इसको साइड में रख देंगे। इधर मैंने एक कढ़ाई में आधा लीटर दूध ले लिया है। अभी दूध में उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद इसको मैंने पाँच मिनट तक बॉयल कर लिया है चलाते हुए। तो अभी इसमें मैं साबूदाना ऐड कर दूँगी। साबूदाना डालने के बाद इसको दस मिनट तक बॉयल करेंगे जब तक ना जो साबूदाना है वो अच्छे से पक जाए। दस मिनट बाद देखिए ये काफ़ी फूल भी गया है और पक भी चुका है। तो अभी इसमें चीनी ऐड करेंगे। आप चेक करके दबा कर देखिएगा, अंदर से अगर कच्चा ना हो, सख्त ना हो तो उसका मतलब ये पक चुका है। तो मैंने वन थर्ड कप से थोड़ा सा कम, दो चम्मच कम चीनी इसमें ऐड किया है। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ऐड करिए। चीनी डालने के बाद और दो से तीन मिनट मैंने इसको अच्छे से बॉईल कर लिया है। अभी गैस को बंद कर देंगे और इसको अच्छे से ठंडा करने के बाद फ्रिज में रख के आधे घंटे के लिए इसको थोड़ा सा चिल कर लेंगे। उसके बाद इसमें आम मिलाएंगे। गरम में अगर आम मिलाएंगे तो ये फट सकता है दूध। तो देखिए ये अच्छे से ठंडा भी हो चुका है। मैंने इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखा था तो ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तो इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इधर मैंने एक आम को इस तरीके से मिक्सी में डाल के प्यूरी बना लिया है। ऑलमोस्ट ये एक कप के करीब है तो इसे ऐड कर देंगे। बिना रेशे वाले आम लीजिएगा। इधर मैंने थोड़ा सा अनार भी ऐड किया है, ये ऑप्शनल है। आप चाहे तो इसमें दूसरे कोई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो, एप्पल, बनाना, इस तरीके का फ्रूट। तो इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। इसको मिक्स करने के बाद थोड़ी देर आप चाहे तो फ्रिज में इसको रख सकते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए और सर्व करने के टाइम बिल्कुल ठंडा रहे तो खाने में और भी टेस्टी लगेगा। थोड़ा सा आम को मैंने क्यूब्स में कट करके भी रखा है तो उसे भी इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने रख दिया है गार्निशिंग के लिए।
तो ये रेडी हो गया है। अभी सर्विंग बोल में इसको मैं भर लूँगी। आधा मैंने डाल दिया है, ऊपर से थोड़ा सा अनार डालूँगी। इसे जस्ट ये देखने में अच्छा लगेगा। ये ऑप्शनल है बिल्कुल। तो साइड से थोड़ा सा अनार डाल दिया है। ऊपर से और थोड़ा सा जो साबूदाना का मिक्सचर है वो ऐड करेंगे। और गार्निशिंग के लिए ऊपर से थोड़ा सा चॉप किया हुआ आम डालेंगे और थोड़ा सा अनार डाल देंगे। और थोड़ा सा मैंने केसर डाला है, आप चाहे कोई भी ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर सकते हो। रेडी हो गया है ठंडा ठंडा साबूदाना mango dessert. इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएँ आपको कैसा लगा है। तो मैं मिलूँगी एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.